बहेला थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम चीचेवाड़ा में एक परिवार के आधा दर्जन लोगों ने बलवा करते हुए एक गर्भवती महिला और उसके पति को लाठी से मारकर घायल कर दिया। सात जुलाई की रात्रि आठ बजे करीब यह वारदात जमीन के विवाद को लेकर हुई। घायल दोनों पति पत्नी, जिनमें राजीव पिता मानिकलाल मस्करे अड़तीस वर्ष और उसकी पत्नी संध्या मस्करे सत्ताईस वर्ष को जिला अस्पताल बालाघाट में भर्ती किया गया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार राजीव मस्करे मूल रूप से चिखली के रहने वाले हैं, किंतु उनके पिता मानिकलाल मस्करे ग्राम चीचेवाड़ा में घर दामाद आया है, जिनकी पत्नी हिरकनी बाई मस्करे जो अपने माता पिता की इकलौती बेटी है। हिरकनी बाई के परिवार में पति मानिकलाल, दो बेटे, तीन बेटी, जिनमें एक बेटा और दो बेटी की शादी हो चुकी। हिरकनी बाई के पति मानिकलाल की उसके पैतृक गांव चिखली में कृषि भूमि है। मानिकलाल को पैरालिसिस होने से उसका बड़ा बेटा राजीव मस्करे चिखली और ग्राम चीचेवाड़ा की जमीन जायदाद की देखरेख करता है। हिरकनी बाई के पड़ोस में ही उनके बड़े पिता के बेटे कमल बहटवार, प्रेमदास बहटवार और प्रीतम बहटवार अपने परिवार के साथ रहते हैं। बताया गया है कि प्रेमदास ने हिरकनी बाई के कब्जे की जमीन पर अवैध रूप से कब्जा करके बाथरूम बना लिया है। इसको लेकर दोनों परिवार के बीच विवाद चल रहा था। हिरकनी बाई के बेटे राजीव ने प्रेमदास के द्वारा जिस जमीन पर कब्जा करके वहां निर्माण कार्य किया गया है, उसको रोक लगाने के लिए तहसीलदार कार्यालय लांजी में आवेदन लाकर स्टे ला लिया था। तहसीलदार के आदेश पर निर्माण कार्य में रोक लगा दी गई। इसी को लेकर प्रेमदास और हिरकनी बाई के परिवार के बीच आपसी रंजिश बनी हुई थी। सात जुलाई की शाम सात बजे करीब जब हिरकनी बाई का बेटा राजीव अपने चिखली खेत से रोशन पगरवार की बैलगाड़ी में अपने घर चीचेवाड़ा आ रहा था, तभी ग्राम चीचेवाड़ा में कमल बैठवार के घर के सामने से जाते समय कमल, उसके भाई प्रीतम, प्रेमदास ने उनके बेटे कृष्ण, विजय, संजय ने बलवा करते हुए लाठी लेकर राजीव को मारने दौड़े। राजीव अपनी जान बचाने बैलगाड़ी से उतरकर भागा और समीप ही फत्तू माहौल के घर के कोठे में घुस गया। इन छह लोगों ने कोठे में घुसकर राजीव को लाठी से बेरहमी पूर्वक मारपीट किया, जिससे राजीव वहीं बेहोश हो गया था। तब गांव वालों ने राजीव को वहां से उठाकर ले आया और उसे सुला दिया था। जिसके बाद राजीव की पत्नी संध्या मस्करे अपनी ननद दुर्गा नगपुरे के साथ रिपोर्ट दर्ज करने के लिए बेहला थाना जा रही थी। तभी इन लोगों को नई गर्भवती महिला संध्या मस्करे को उसके हाथ पैर पर लाठी से मारपीट कर दी और उसे गिरा दिया, जिसके बाद वह भी घायल हो गई थी। तभी संध्या अपनी ननद दुर्गा के साथ रिपोर्ट दर्ज करने के लिए बेहला थाना पहुंची। आठ जुलाई को राजीव मस्करे उसकी पत्नी संध्या मस्करे को उनके परिवार वालों ने जिला अस्पताल बालाघाट लाकर भर्ती किया है। जिला अस्पताल पुलिस चौकी ने राजीव मस्करे का कथन लेकर अस्पताल तहरीर अग्रिम कार्रवाई हेतु पुलिस थाना बहेला भिजवा दिया है।
प्रेमदास और कृष्णा, विजय, संजय, ये क्या है पुराना विवादित खेती का है सर, और पेशी चालू था। ये लोग अपने घर के सामने गुट बना के रखा हुआ था। सात तारीख को छः को पेशी था सर। अरे अब मेरे को जैसे घर से जैसा जस्ट कटा तो ये लोग आते हुए देख लिए थे, दौड़ के मेरे को मारने, दौड़ के मारने लगे तो फिर मैं भगते भगा तो फत्तू माहौले के घर गया, वहाँ पे घुस के सब छेव के छेव मारने लग गए।